तो वेलकम है दोस्तों, नमस्कार है आप सभी का। चलिए आज हम लोग बात करेंगे ivs paper के ऊपर, ठीक है। ivs के ऊपर semester 2 के लिए यह हमारा पहला वीडियो है, ठीक है। सबसे पहले जानेंगे कौन-कौन सा यूनिवर्सिटी, तो दो गो यूनिवर्सिटी अभी फ़िलहाल चलेगा 15 दिन तक, मतलब 15 मार्च तक, जब तक आप लोग का एग्जाम चलता है, RU and NPU के लिए, ठीक है। और देखिए RU और NPU में थोड़ा सा डिफरेंट होता है, ठीक है। यह पेपर, अ, syllabus सेम है बट क्वेश्चन पूछने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है। सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि टोटल कितने यहाँ पे सब्जेक्ट हैं जिसके ऊपर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो केवल और केवल semester 2 के लिए मैं अभी आपको syllabus दूंगा और कुछ सब्जेक्ट हैं जिसका मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन खुद दे दूंगा, ठीक है। तो चलिए जानते हैं सबसे पहले अभी हम लोग ये इतने सारे टॉपिक के ऊपर syllabus देंगे। Mushroom cultivation, organic farming, E-filing returns, ठीक है, digital marketing, communicative English, computer basic and multimedia, ठीक है, fundamental Hindi, fundamental of science and laboratory, sericulture, fishery, bee keeping, textile management. Next देख लेते हैं तो हमारा है यहाँ पे Textile Management के बाद, अ, Introduction to Stock Market, आजकल बहुत ज़्यादा चलता है, ठीक है, मैं भी थोड़ा सा इन्वेस्ट कर रहा हूँ म्यूचुअल फंड में। Tour and travel, forestry and wild life, और 16 नंबर पे है ब्यूटी एंड वेलनेस, ठीक है। तो ये 16 टॉपिक के ऊपर अब हम लोग, अ, आपके देंगे syllabus, ठीक है। और इनमें से कुछ सब्जेक्ट हैं जिसका मैं खुद से आप लोग का वीडियो दूंगा, जिसमें पहला है आपका फंडामेंटल हिंदी, ठीक है, एक नंबर ये। दूसरा दूंगा मैं computer basic and multimedia, ठीक है। तीसरा है mushroom cultivation, चौथा organic farming, पांचवा E-filing रिटर्न, ठीक है, digital marketing का दूंगा। उसके बाद यहाँ पे, उम, fundamental of science and laboratory और फिर Bee Keeping, ठीक है, ये इतना ही। और एक है Introduction to Stock Market, ठीक है। इतने का मैं आपको क्लास के थ्रू वीडियो दे दूंगा, जिसमें से सबसे पहले fundamental Hindi and computer basic and multimedia, ये दो सब्जेक्ट का दूंगा, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन पूछने का तरीका क्या है वो पहले बात करेंगे। अ, Ranchi University और आपका NPU दोनों में जो है यह पेपर syllabus सेम है, पूछने का तरीका अलग है। क्या क्या होता है चलिए देखते हैं। Ranchi University में आपका जो है यह पेपर कुछ इस टाइप से होगा, Practical भी होगा और लैब भी होगा, ठीक है। जिसमें से मतलब आपका जो है अभी दोनों का syllabus दूंगा। Ranchi University में आपका कुछ इस टाइप से पेपर आएगा, ठीक है, और मतलब सब्जेक्टिव आएगा और आपका NPU में ऑब्जेक्टिव लिखा गया है syllabus में। लेकिन सेमेस्टर 1 में अगर आपका ऑब्जेक्टिव आया था nilambar pitambar University में तो semester 2 में भी ऑब्जेक्टिव ही आएगा। अगर सेमेस्टर 1 में सब्जेक्टिव आया था ivs में तो semester 2 में भी ऑब्जेक्टिव ही आएगा, ठीक है। सब्जेक्टिव पूछा था तो सब्जेक्टिव आएगा, ऑब्जेक्टिव पूछा था तो ऑब्जेक्टिव आएगा, जो भी पूछा है वो ही आएगा semester 2 में, जैसा सेमेस्टर 1 में आया था। Ranchi University का सब्जेक्टिव ही आएगा, ठीक है।
Ranchi University सब्जेक्टिव आएगा, NPU ऑब्जेक्टिव आने का ज़्यादा संभावना है, बाकी सेमेस्टर वन में जो आया था वही आएगा, ठीक है। अब मुझे नहीं मालूम है कि सेमेस्टर वन में NPU का क्या पूछा था, मैं भूल गया हूँ शायद, <laughs> ठीक है। आरयू का मालूम है, उसमें सब्जेक्टिव ही आया था। चलिए देख लेते हैं। तो देखिए NPU का तो मैंने बता दिया, पचास मार्क्स का आपका ऑब्जेक्टिव होगा अगर ऑब्जेक्टिव होता है तो, ठीक है। और अगर सब्जेक्टिव होता है तो सब्जेक्टिव ही होगा पचास मार्क्स का। वहीं पे आर यू का बात करें, ये NPU हो गया। आर यू का अगर हम लोग बात कर लेते हैं Ranchi University का, तो यहाँ पे आपका जो है क्वेश्चन वह रहेगा सेवेंटी फाइव मार्क्स का, जिसमें से वन मार्क्स वाले पाँच क्वेश्चन, पाँच मार्क्स वाले दो क्वेश्चन, ठीक है, और पंद्रह मार्क्स वाले टोटल छः क्वेश्चन आएंगे, जिसमें से किसी चार को बनाना होगा, जैसा कि आपका मेजर पेपर में होता है सेम टू सेम वैसा ही, ठीक है। और ये पास करने के लिए आपको लाना होगा कितना नंबर, तो इसमें लाना होगा आपको तीस नंबर। और पचास मार्क्स जो NPU का एग्ज़ाम होगा, ठीक है, ऑब्जेक्टिव हो या सब्जेक्टिव हो, उसमें क्वालिफाई करने के लिए आपको लाना होगा कितना नंबर, तो इसमें लाना होगा आपका बीस नंबर, ठीक है। चलिए, अगर ऑब्जेक्टिव होता है तो ओ एम आर पेपर दिया जाएगा NPU के लिए, और Ranchi University का सब्जेक्टिव होगा, आपको लिखना होगा, ठीक है। चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा सबसे पहले है Mushroom Cultivation, ठीक है। ये देखिए Mushroom Cultivation का, और इसमें आपको ये टॉपिक पढ़ना है, unit one cultivation of paddy, ठीक है, अस्ट्रे मशरूम। फिर यूनिट टू है आपका, next unit three and unit four, ये चार को यूनिट पढ़ना है, ठीक है। और फिर आपका ये है यहाँ पे लैब प्रैक्टिकल का, लैब प्रैक्टिकल ये टॉपिक है, ठीक है। ये आपके टोटल इतने लेक्चर, ठीक है। तो ये हो गया। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट है हमारा Organic farming, और इसमें syllabus है, ये आपका एनाटॉमी है, सोइल साइंस है, fundamental of organic farming management, next है पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट, ठीक है, ये आपके हो गए। और ये है आपका Organic farming का लैब प्रैक्टिकल, ठीक है। ये चार गो सॉरी पाँच गो टॉपिक है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट है हमारा E-filing of returns का, ठीक है। जिनका वीडियो कंप्लीट हो जा रहा है वो लोग स्किप भी कर सकते हैं जिनका आ गया है, ठीक है। तो E-filing of returns यहाँ पे आपका पहला टॉपिक देख लीजिए, T D S and e filings, ठीक है, रिटर्न्स। नेक्स्ट है fundamental of G S T, tax, और फिर G S T and e filing of G S T returns. ये चार को टॉपिक आपको पढ़ना है। फिर आपका यहाँ पे लैब प्रैक्टिकल है, इसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है, सिक्सटी लेक्चर यहाँ पे ये वाला। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट हमारा है Digital marketing, और Digital marketing में आपका फर्स्ट जो यूनिट है यह है आपका यहाँ पे सोशल मीडिया मार्केटिंग, ठीक है, फर्स्ट। सेकंड है आपका सोशल मीडिया मार्केटिंग टू। नेक्स्ट देख लेते हैं तो नेक्स्ट है आपका गूगल एनालिटिक्स, ठीक है, एस ई ओ सकते हैं आप लोग, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन एस ई ओ आप लोग को आना चाहिए यार, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा गूगल AdWord and online display advertising, ठीक है, ये आपको है यूनिट फोर। ये सारे हो गए। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे Practical. Practical में आपके टोटल कितने हैं, तेरह भाग हैं, ठीक है, तेरह क्वेश्चन है एक तरह से, how to marketing on Twitter वगैरह वगैरह देख लीजिए। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे computer sorry communicative English, communicative English, और जितने लोग इंग्लिश ऑनर्स कर रहे हैं मैक्सिमम लोग ये सेलेक्ट किए हैं, लेकिन बहुत ही कम है कैंडिडेट। सबसे ज़्यादा है computer basic and multimedia and functional Hindi, इसमें सबसे ज़्यादा कैंडिडेट सेलेक्ट किए हैं। अगला है हमारा basic English communicative grammar and vocabulary part one, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे basic English communicative grammar and vocabulary part two. Next है हमारा Communicative English फॉर एम्प्लॉयमेंट, ठीक है, यानी कि जॉब के लिए। नेक्स्ट है ये आपका लैब, ठीक है, यहाँ पे आपके प्रैक्टिकल्स हैं, समझ गए। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट, तो हमारा Computer Basic and Multimedia जो कि काफ़ी ज़्यादा डिमांडेबल है ये वाला, और इसमें यूनिट वन है हमारा multimedia, ठीक है, multimedia फंडामेंटल्स। यूनिट टू है आपका multimedia टूल्स। यूनिट थ्री है आपका sound audio one and sound audio two, ठीक है, यूनिट थ्री, बस थ्री का वन और टू में बांटा गया है, ठीक है। फिर आपका ये लैब Practical है multimedia का, ये चार क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ पे फोटोशॉप यूज है, फिर पेज मेकर है, कोरल ड्रॉ है और ये फ्लैश है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट, तो हमारा है Functional Hindi, ये भी काफ़ी ज़्यादा लोगों ने रखा है इसको भी, ठीक है। और इसमें आपका पहला है हिंदी व्याकरण, ठीक, और ये सारे चब आपको पढ़ने पड़ेंगे। नेक्स्ट है आपका अनुवाद, परिभाषा, शब्दावली और पदबंध, और ये आपके कुछ रेफरेंस के बुक दी गई हैं, आप बुक पढ़ें चाहे गेस पेपर पढ़ें चाहे इसका मैं तो करा ही दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका ये आपका Practical है, ठीक है, कितने पांच क्वेश्चन है Practical में। आगे देख लेते हैं, तो अगला है हमारा यहाँ पे है Fundamental of Science Laboratory, ठीक है, fundamental of science and laboratory होना चाहिए। तो इसमें आपके कौन कौन से यूनिट है, देखिए पहला यूनिट है बेसिक लेबोरेटरी स्किल, ठीक है। लेबोरेटरी में घुसे हैं, मैंने लेबोरेटरी में बहुत सारा काम किया यार, और हाथ भी जला लिया था, ठीक है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड से, क्योंकि मैं पैथोलॉजी में काम किया हूँ तीन साल। अगला है फिजिक्स लेबोरेटरी बेसिक इंस्ट्रूमेंट्स, ठीक है, क्योंकि मैंने जो अपना ग्रेजुएशन किया है ना, ग्रेजुएशन और मतलब ट्वेल्थ के बाद से ही मैं काम करने पे लग गया था, काम के साथ पढ़ाई। Fundamental of science laboratory practical, ठीक है, इसमें आपके टोटल सात क्वेश्चन हैं। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट, तो हमारा यहाँ पे है Sericulture, ठीक है, Sericulture के तहत हमारा जो फर्स्ट है, मात्र एकदम छोटा छोटा यूनिट है। फर्स्ट है आपका यहाँ पे यूनिट वन Sericulture, ठीक है। यूनिट छोटा छोटा है तो इसके ऊपर और क्या डिस्कस करेंगे। फिर आपका यहाँ पे Practical है, Practical में भी पाँच क्वेश्चन है। आगे देख लेते हैं, नेक्स्ट है हमारा फिशरी। तो जितने भी लोग मछली पालन से संबंधित हैं, Fisheries, इसमें हमारा यूनिट देख लीजिए, ये आपके चार यूनिट है, ठीक है। और जनरल अकाउंट ऑफ फिशरी का ही है ना जी, हाँ ठीक है। Commercially important fishes and sales fishes. फिर है आपका यहाँ पे different method of fishing in fresh water. फिर है आपका general characteristics of lotic and lentic waters. फिर है हमारा ग्रोथ एंड एज डिटर्मिनेशन। तो देखिए एक तरह से अगर आप मांसाहार भोजन लेते हैं तो उसमें सबसे अच्छा भोजन है आपका फिश, ठीक है, मछली। फिर है आपका Practical फोर नंबर। और अगर आपका इन फ्यूचर पैसा होता है तो आप फिशिंग का एक जो है एक्वेरियम खोल सकते हैं मछली पालन का। नेक्स्ट है हमारा Bee Keeping, ठीक है। इसमें हमारा यूनिट वन देख लीजिए, आपको ये सारे टॉपिक पढ़ने हैं। यूनिट टू है और फिर आता है यूनिट थ्री, यूनिट फोर, ठीक है, ये सारे टॉपिक हैं। फिर Bee Keeping का हमारा Practical आ जाता है। यार मैं बहुत धीरे बोल रहा हूँ आज। नेक्स्ट है Textile Management, ठीक है। Textile Management में हमारा ये टॉपिक्स हैं। टॉपिक नंबर वन सैंपल वगैरह है, सॉरी स्टेप्स, ठीक है, fibres, step two, step three, unit four, और ये यहाँ ख़त्म। फिर Textile Management का Practical, ठीक है, इसमें छः क्वेश्चन है। आगे देख लेते हैं, तो फिर हमारा है Introduction to Stock Market. Stock market में इन्वेस्ट कीजिए, ठीक है, लेकिन यह खतरा है, खतरा से भरा हुआ है। कैपिटल मार्केटिंग इन इंडिया, ठीक है, capital markets in India, sorry. फिर है stock exchange and its function, SEBI के बारे में जानना है, ठीक है। सेंट्रल क्या होता है इसका full form, board of India, central exchange board of India, sorry मैं भूल रहा हूँ नाम इसका क्या था जी, हाँ stock exchange board of India ना, भारतीय प्रतिभूति विमान बोर्ड। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पे ट्रेडिंग सेटलमेंट एंड ये वाला है यार, surveillance system in stock exchange. देखिए कुछ वर्ड ऐसे हैं जिसको मैं फर्स्ट टाइम पढ़ रहा हूँ तो डेफिनेटली लग रहा है मुझे, और हो सकता है मैं गलत प्रोनाउंसिएशन भी कर रहा हूँ। स्टॉक मार्केट इंडिकेस, ठीक है। फिर है आपका यहाँ पे कमोडिटी एंड करंट मार्केट्स, तो ये पांच यूनिट है। फिर आपका यहाँ पे Practical आ जाता है स्टॉक मार्केट का, इसमें पांच क्वेश्चन है। आगे देख लेते हैं, तो फिर है हमारा ट्रैवल एंड टूरिज्म, ठीक है, घूमने के शौकीन। इसमें हमारा है टूरिज्म प्लानिंग एंड डेवलपमेंट, और unit two, unit three, unit four, इस तरह से चार गो यूनिट आपको करना है। पाँच गो यूनिट है यार, sorry, international organisation and tourism तक है, ठीक है। आगे देख लेते हैं, तो ये आपका Practical है।
और Tour का तो शौक़ सभी को होता है, घूमने का शौक़ किसको नहीं होता है। लेकिन यह शौक़ एक ऐसा शौक़ है ना, मतलब जिसमें आपको पैसा <laughs> लगता है ना। फॉरेस्ट्री एंड वाइल्ड लाइफ, ठीक है, तो फॉरेस्ट्री जंगल के बारे में जो लोग रखे हैं अच्छा है, और वन्य जीव के बारे में तो यूनिट वन, यूनिट टू, यूनिट थ्री और यूनिट फोर, ठीक है। वेटलैंड वगैरह के बारे में जानना होगा आपका, रामसर साइट के बारे में जानना होगा, इन सब के बारे में, ठीक है। आगे बढ़ जाते हैं, बायोस्फीयर रिजर्व है, ठीक है। फिर ये आपका है प्रैक्टिकल। नेक्स्ट कुछ अंतिम बचे हैं, ब्यूटी एंड वेलनेस, ठीक है। तो जिनको ब्यूटिशियन बनना है, और हमको एक दोस्त बोली क्या I am a beautician, हमके वाह ग्रेट <laughs> अच्छा है। तो पहला है हमारा यहाँ पे मेकअप सर्विसेज, ठीक है। फिर है हमारा यहाँ पे मेकअप सर्विसेज टू, फिर है यहाँ पे फेशियल ब्यूटी सर्विस, और फिर है हमारा यहाँ पे सैलून रिसेप्शन ड्यूटीज़, और देन है हमारा five number creating positive impression at work place, और ये आपका प्रैक्टिकल हो गया। तो इस तरह से पूरा का पूरा यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। और क्वेश्चन पूछने का टाइप यहाँ पे सब बताया गया है। बाकी मैंने बता दिया कि NPU का जो है आपका ऑब्जेक्टिव आएगा अगर सेमेस्टर वन में ऑब्जेक्टिव आया था, अगर सेमेस्टर टू में ऑब्जेक्टिव नहीं आया था, सब्जेक्टिव आया था, तो सेमेस्टर सॉरी सेमेस्टर वन में सब्जेक्टिव आया था तो टू में भी सब्जेक्टिव। समझ रहे हैं मेरी बात को, मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। और हाँ, इसका इंग्लिश कैसे कीजिएगा, सॉरी इंग्लिश में ही यार, हिंदी कैसे कीजिएगा। तो सबसे पहली बात तो आप इसकी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर PDF डाउनलोड कर सकते हैं। और मान लीजिए इसको मैंने स्क्रीनशॉट ले लिया, ठीक है, और गूगल से मैं जो है गूगल लेंस से जा करके इसका हिंदी ट्रांसलेट कर दूंगा और एक एक पॉइंट को गूगल से पढ़ लूँगा, बस हो गया। सब्जेक्टिव वालों का इजी है, ऑब्जेक्टिव वालों का थोड़ा सा हार्ड होगा। बाकी जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा, कुछ सब्जेक्ट हैं उनके करना, मतलब functional Hindi, computer basic and multimedia, ये सबसे पहले दूंगा क्योंकि बहुत ज़्यादा लगभग फिफ्टी परसेंट से अबव बच्चे यही दो सब्जेक्ट पे डिपेंड है, ठीक है। थैंक यू, मिलते हैं अगले वीडियो में। प्रिपरेशन अच्छे से कीजिए अभी मेजर पेपर और आईआरसी पेपर का, बाकी ये चलेगा ही चलेगा। और एग्ज़ाम से एक दिन पहले आपको केवल और केवल मेजर पढ़ना है, ठीक है, ओनली मेजर एक दिन पहले, ठीक। दो दिन तक तो आप अदर अदर सब्जेक्ट पढ़ सकते हैं, लेकिन एक दिन पहले केवल मेजर। थैंक यू, बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, इसका PDF मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। साथ ही जिनका एग्ज़ाम हो जाएगा, एग्ज़ाम के बाद अपना क्वेश्चन पेपर प्लीज़ इस नंबर पे मुझे सेंड कर दीजिएगा दोस्तों, ठीक है। नवासी छियासी साठ पचहत्तर इकतालीस, एग्ज़ाम होने के बाद नोट कर लीजिएगा एक बार ज़रूर, ठीक है। क्यों? क्योंकि इससे मैं जो है आपका आंसर बता पाऊँगा कि कितने सही हो रहे हैं कितने गलत। और देखिए इससे क्या होगा कि आप लोग भेजिएगा ना क्वेश्चन, तो जैसे NPU वाले भेजिएगा तो Ranchi University वालों का हेल्प होगा, NPU वालों का पहले पहले एग्ज़ाम होगा। जैसे ही आपका एग्ज़ाम होता जाएगा आप भेजते जाइएगा, Ranchi University वाले बच्चे का हेल्प हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो देखिए हम लोग समाज में एक दूसरे की मदद करेंगे ना, तभी हम लोग आगे बढ़ पाएंगे, स्पेशली हमारा झारखंड।
झारखंड मालूम है भारत के सबसे निम्नतम राज्यों की काउंटिंग में आता है। और हम लोग एक दूसरे का साथी नहीं बनेंगे तो अब तक से फिर कैसे आगे बढ़ेगा, डेवलप करेगा स्टेट, ठीक है। थैंक यू, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye, all the best, preparation कीजिए।